No problem at all का क्या मतलब होता है और इसका रिप्लाई आप क्या दे सकते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। No problem at all का मतलब होता है कि कोई समस्या नहीं है, या समस्या की कोई बात नहीं है, या कोई दिक्कत नहीं है, या दिक्कत की कोई बात नहीं है। यानी कि मान लीजिए सामने वाले ने आपको कोई काम कहा और आप वो नहीं कर पा रहे हैं, या आपने कोई उसको समस्या बताई, तो सामने वाला कहता है ठीक है कोई बात नहीं, दिक्कत की कोई बात नहीं है, तो उसके लिए वो कहता है No problem at all. तो इसके जवाब में आप कह सकते हैं thanks I appreciate it, यानी कि धन्यवाद और आपको कोई दिक्कत नहीं है, इसे जानकर मुझे अच्छा लगा। या फिर आप कह सकते हैं that's great to hear thank you, यानी कि ये सुनकर अच्छा लगा, आपका धन्यवाद। या फिर आप कह सकते हैं I am glad to hear that thanks, यानी कि मैं इस बात से खुश हूँ कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, थैंक्स। या फिर आप कह सकते हैं thank you that's very reassuring, यानी कि धन्यवाद और आपकी ये बात जो है काफ़ी रीअश्योरिंग है, यानी कि राहत पहुंचाने वाली है कि आपको कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। तो इस तरीके से आप इसका रिप्लाई कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।